नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey हिंदी चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आपके मन में समय समय पर यह जिज्ञासा रहती है कि muktak kavya kya hai, prabandh kavya kya hai, khandkavya kya hai, mahakavya kya hai, जो काव्य के विविध रूप हैं। तो आज के लेक्चर में मैं पूरी तरह से इन अवधारणाओं को स्पष्ट करूंगा कि muktak kavya से क्या तात्पर्य है, prabandh kavya से क्या तात्पर्य है, khandkavya kya hai और mahakavya kya hai. यदि आप इसको समझना चाहते हैं तो शुरू से अंत तक जरूर देखें। थोड़ा सा हम काव्य के बारे में देख लेते हैं कि काव्य क्या है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और इसलिए वह अपने मन के भावों और विचारों को प्रकट करना चाहता है और दूसरे के भावों और विचारों से अवगत होना चाहता है। तो भाषा का जो मुख्य उद्देश्य होता है वह क्या होता है? कम्युनिकेशन, संप्रेषण। तो भाषा के माध्यम से जो समाज में रहने वाले लोग हैं अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करते हैं और अपने मन, मन की भावों और विचारों को दूसरे तक पहुंचाना चाहते हैं और उनकी भावनाओं से अवगत होना चाहते हैं। वाणी या शब्द के माध्यम से ही भावों और विचारों का आदान प्रदान, वाणी या शब्द के माध्यम से ही वह भावों और विचारों का आदान प्रदान करता है। भावनाओं और विचारों का आदान प्रदान कैसे होता है, कम्युनिकेशन कैसे होता है, संप्रेषण कैसे होता है? वाणी के माध्यम से होता है। और वाणी किसके माध्यम से व्यक्त करती है इन सब बातों को? भाषा के माध्यम से, शब्द के माध्यम से। यही वाणी वार्ता, बातचीत शास्त्र, काव्य या साहित्य के माध्यम से व्यक्त होती है। तो लोगों के बीच में जो संप्रेषण होता है, कम्युनिकेशन होता है, संवाद होता है, इसे हम कहते हैं वाणी या वार्ता या बातचीत, और शास्त्र या काव्य या साहित्य ये माध्यम हैं जिनके माध्यम से समाज के रहने वाले लोग अपने विचारों और भावनाओं का आदान प्रदान करते हैं। तो ये आप समझ गए। इसके बाद जिसमें ज्ञान विज्ञान की प्रधानता हो उसे शास्त्र कहते हैं और जिसमें भाव या प्रभाव की प्रधानता हो उसे काव्य या साहित्य कहा जाता है। मतलब जो रिटर्न कम्युनिकेशन होता है वह दो प्रकार से होता है। एक शास्त्र के माध्यम से होता है। तो शास्त्र किसे कहते हैं? जिसमें ज्ञान विज्ञान की प्रधानता होती है, इसमें भावनाओं की प्रधानता नहीं होती बल्कि तर्क अथवा बुद्धि की प्रधानता होती है, और इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? शास्त्र कहा जाता है। और जिसमें भाव या प्रभाव की प्रधानता हो, जिसको जिसको पढ़कर या सुनकर हमारे मन पर कोई प्रभाव पड़ता है, जिनमें भावनाओं की अभिव्यक्ति प्रबल मात्रा में होती है, उसे हम कहते हैं काव्य या फिर साहित्य। दूसरे शब्दों में समस्त भाव प्रधान साहित्य को काव्य कहते हैं। इसके बाद भी जो भाव प्रधान साहित्य है उसे हम कह देते हैं काव्य। विद्वानों ने काव्य के विभिन्न लक्षण बताए हैं। काव्य के विभिन्न लक्षण या विशेषताएं बताएं बताएं बहुत सारे विद्वानों ने।
आचार्य विश्वनाथ का क्या कहना है? ये परीक्षा के दृष्टिकोण से सभी बातें महत्वपूर्ण हैं। रसयुक्त वाक्य ही काव्य है, वाक्यम रसात्मक काव्यम, मतलब ऐसा वाक्य जिसको पढ़ने पर हमको रस की अनुभूति होती है उसे कहा जाता है काव्य। रसयुक्त वाक्य ही काव्य है, यह कहना है आचार्य विश्वनाथ का। ये काव्य के लक्षण बता रहे हैं। इसके बाद पंडित राज जगन्नाथ क्या कहते हैं? पंडित राज जगन्नाथ के अनुसार रमणीय अर्थ के प्रतिपादन करने वाले शब्द को काव्य कहते हैं। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, मतलब वे शब्द जिनको पढ़कर हमको सुंदर अर्थ प्राप्त होता है, सुंदर अर्थ की प्रतीति होती है, मतलब रमणीय अर्थ, सुंदर अर्थ, मधुर अर्थ, तो जिससे हम, जिसको पढ़कर या सुनकर हमको रमणीय अर्थ का पता चलता है, उन शब्दों को हम काव्य कहते हैं, पंडित राज जगन्नाथ के अनुसार। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं? जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति साधना, मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कविता को कैसे परिभाषित किया है? आत्मा की मुक्तावस्था, जैसे जब हमको ज्ञान प्राप्त हो जाता है, ज्ञान की प्राप्ति होने पर हमारी आत्मा मुक्त हो जाती है, उसी प्रकार हृदय कब हमारा मुक्त हो जाता है? जब किसी काव्य को हम पढ़कर या सुनकर, साहित्य को पढ़कर या सुनकर, है ना, हमारा हृदय मुक्त हो जाता है, शांत हो जाता है, उसे कहा जाता है रस दशा। मतलब सभी प्रकार के राग, द्वेष, ईर्ष्या, इन सब चीज़ों से जो मुक्ति प्रदान कर देता है हृदय को, उसे क्या कहा जाता है? काव्य कहा जाता है। हृदय की इसी मुक्ति साधना के लिए, हृदय की मुक्ति की इसी साधना के लिए, हृदय को मुक्त करने के लिए, हृदय को मुक्तावस्था में पहुंचाने के लिए मनुष्य की वाणी जिन शब्दों के माध्यम से अभिव्यक्त होता है उसे हम कहते हैं कविता। तो कविता क्या है? मनुष्य की ऐसी वाणी जो मनुष्य के हृदय को मुक्त कर दे, जो रस दशा में पहुंचा दे, उसे कहा जाता है कविता। और जयशंकर प्रसाद जी ने क्या कहा है? आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति कहा है काव्य को। काव्य आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति है, मतलब सामान्य अनुभूति नहीं है, विशेष प्रकार की अनुभूति है जयशंकर प्रसाद जी के अनुसार। तो ये तो छोटी कुछ परिभाषाएं और लक्षण हो गए। अब हम देखते हैं सभी विद्वानों के निष्कर्षानुसार भाषा के माध्यम से सौंदर्यानुभूति की अभिव्यक्ति ही काव्य है। तो भाषा के माध्यम से जो सौंदर्य की अनुभूति होती है या सौंदर्य अनुभूति की जो अभिव्यक्ति होती है उसे कहा जाता है काव्य। मतलब भाषा के माध्यम से पहले सौंदर्य की अनुभूति होती है, किसको होती है? कवि को होती है। भाषा के माध्यम से पहले सौंदर्य की अनुभूति होती है, भावनाओं की अनुभूति होती है, कवि अनुभूत करता है किसी चीज़ को और उसको जो अभिव्यक्त कर देता है, अभिव्यक्ति प्रदान कर देता है, उसे कहा जाता है काव्य। काव्य के भेद, अब यहाँ से हमारा मेन आज का टॉपिक शुरू हो रहा है। अभी मैं आपको लक्षण बता दिया हूँ काव्य के भेद कितने होते हैं। मैं मुख्य मुख्य भेदों को लेकर आया हूँ जो मैं मुख्य रूप से बताना चाहता हूँ। तो काव्य काव्य के बाह्य रूप के आधार पर दो भेद किए जाते हैं। पहला है पद्य काव्य और दूसरा है गद्य काव्य। गद्य काव्य आज नया सुन रहे होंगे, हो सकता है आप। पद्य काव्य में क्या होता है?
पद्य काव्य में छंद अथवा नियमित लय का प्रयोग किसी न किसी रूप में अनिवार्य रूप से किया जाता है। मतलब पद्य काव्य में दो चीजें महत्वपूर्ण होती हैं, ये तो छंद होता है, है ना, दोहा, चौपाई, सोरठा इत्यादि होता है, छंद होता है और लय होती है उसमें। कविता को हम पढ़ सकते हैं लय के हिसाब से, गा सकते हैं, किंतु गद्य काव्य में उनका प्रयोग नहीं किया जाता, नहीं किया जाता। अर्थात छंदहीन रचना गद्य काव्य है, लेकिन इसमें छंद नहीं होता है, उसे क्या कहा जाता है? गद्य काव्य कहा जाता है। इसका उदाहरण है कथा अथवा आख्यायिका। इस प्रकार काव्य के बाह्य रूप के आधार पर काव्य दो प्रकार के होते हैं, पद्य काव्य, गद्य काव्य। पद्य काव्य में छंद और लय होता है और गद्य काव्य में यह छंद वगैरह नहीं होता है। पद्य काव्य के प्रकार, अब पद्य काव्य के दो प्रमुख भेद होते हैं, मुक्तक काव्य और प्रबंध काव्य। पद्य काव्य के कितने भेद होते हैं? जो आज का हमारा मेन टॉपिक यही है, मुक्तक काव्य और प्रबंध काव्य। आइए देखते हैं मुक्तक काव्य क्या है। मुक्तक काव्य, मुक्तक काव्य में प्रत्येक छंद अपने आप में स्वतंत्र और पूर्ण रहता है। मतलब मुक्तक काव्य में जितने भी छंद होंगे, चाहे दोहा हो चौपाई जो भी हो, वो अपने आप में स्वतंत्र होते हैं। इसमें पूर्वापर संबंध, आगे पीछे का संबंध नहीं रहता है। मतलब जो भी दोहा या चौपाई है, जो कुछ भी है, दोहा सोरठा वगैरह, वो आपस में संबद्ध नहीं होते। प्रत्येक छंद अपने आप में स्वतंत्र होता है। अतः छंदों या गीत का क्रम बदल देने पर भाव स्पष्ट करने में असुविधा नहीं होती। किसी भी छंद को किसी भी जगह रख सकते हैं। सामान्यतः इसके अंतर्गत गीत, कविता, दोहा, पद आदि आते हैं। तो इसके अंतर्गत क्या क्या आते हैं मुक्तक काव्य के अंतर्गत? कोई गीत हो गया, कोई कविता हो गया, कोई दोहा हो गया, कोई पद हो गया। कोई गीत है या कोई कविता है, उसके स्टेंजा को आप कभी भी रख सकते हैं आगे पीछे, उनके जो स्टेंजा होते हैं, है ना, तो उनको आगे पीछे, दोहा को भी आगे पीछे रख सकते हैं, पद को भी आगे पीछे रख सकते हैं। तो सूर, मीरा, बिहारी, रहीम जैसे कवियों के गेय पद मुक्तक काव्य के उदाहरण हैं, जिनको हम गा भी सकते हैं, है ना, सूर, मीरा, बिहारी। इसके बाद जब गज़ल होता है, गज़ल उर्दू में जो गज़ल होता है, तो गज़ल में क्या होता है, कोई भी जो शेर है आगे पीछे आप रख सकते हैं, है ना, तो अपने आप में इंडिविजुअल स्वतंत्र होते हैं। तो वैसे ही इसमें होता है मुक्तक काव्य। तो मुक्तक काव्य समझ गए। मुक्तक काव्य के जो छंद होते हैं वे आपस में आगे पीछे से संबंधित नहीं होते, अपने आप में स्वतंत्र होते हैं। इसे कहा जाता है मुक्तक। जो मुक्त हैं, जो स्वतंत्र हैं, एक दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं है, ना तो एक दूसरे से संबंधित हैं। अब प्रबंध काव्य क्या होता है, ये अलग चीज़ है। प्रबंध काव्य में अनेक छंद किसी एक कथा सूत्र अथवा कथा वस्तु में पिरोए हुए रहते हैं, मतलब एक प्रॉपर ऑर्डर में रहते हैं। इनमें पूर्वापर संबंध होता है, इनके जो छंद आपस में संबंधित रहते हैं। किसी छंद को आप आगे पीछे कर देंगे या हटा देंगे तो फिर क्या है, उसमें मामला गड़बड़ हो जाता है ना, समझ नहीं पाएंगे, आपको लगेगा कोई चीज़ मिसिंग है यहाँ पर। छंदों के क्रम को बदला नहीं जा सकता, क्योंकि ये कथा वस्तु उसके आधार पर कहानी आगे बढ़ती है। प्रबंध काव्य विस्तृत होता है, प्रबंध काव्य क्या डिटेल्ड होता है, विस्तृत होता है। मुक्तक काव्य छोटा होता है। उसमें जीवन की विभिन्न झांकियां रहती हैं। इसमें किसी व्यक्ति के जीवन चरित्र का वर्णन होता है। प्रबंध काव्य में क्या होता है, किसी व्यक्ति के जीवन के बारे में डिटेल्ड वर्णन होता है, पूरा विस्तृत के जीवन के बारे में विस्तार से व्याख्या की जाती है, उसका वर्णन किया जाता है।
तो prabandh kavya क्या है? विस्तृत होता है, इसका विस्तार ज़्यादा बड़ा होता है और इसके जो छंद होते हैं आपस में पूर्वापर संबंध से संबंधित होते हैं, आगे पीछे एक दूसरे से संबंधित होते हैं। ये प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज होते हैं जिन्हें हम आगे पीछे नहीं कर सकते। prabandh kavya के दो उपभेद होते हैं। prabandh kavya के हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, एक होता है mahakavya और दूसरा होता है khandkavya. अब प्रबंध muktak kavya हमने देख लिया, muktak kavya सिर्फ muktak kavya होता है, लेकिन prabandh kavya दो प्रकार, इसको दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, mahakavya और khandkavya. आइए देखते हैं mahakavya क्या है। तो mahakavya में जीवन का अथवा घटना विशेष का सांगोपांग अर्थात विभिन्न अंगों का पूर्ण चित्रण होता है। जैसे रामचरितमानस जब आप पढ़ते हैं तो भगवान राम के जीवन का पूरा सब कुछ उसमें उल्लेख है, जन्म से लेकर पूरा उनका उत्तरकांड तक सब कुछ आप वहां पर पढ़ पाएंगे। उनके जीवन के विभिन्न हिस्सों का पूरी तरह से वर्णन है। वृहद काव्य होने के कारण ही इसे mahakavya कहा जाता है। mahakavya के प्रमुख लक्षण इस प्रकार है। अब चूंकि किसी व्यक्ति के जीवन के प्रत्येक हिस्से का यहाँ पर वर्णन है, इसलिए इसे mahakavya कहा जाता है, क्योंकि इसका विस्तार बहुत बड़ा हो जाता है। अभी आगे हम मैं आपको उदाहरण भी बताऊंगा। पहले हम देख लेते हैं कि mahakavya की क्या-क्या विशेषताएं होती है। mahakavya में आठ या उससे अधिक सर्ग होते हैं। जैसे कामायनी आप पढ़ते हैं तो, तो इसमें कितने सर्ग होते हैं? आठ अथवा उससे अधिक सर्ग होते हैं। सर्ग किसे कहते हैं? सर्ग होता है ग्रंथ का प्रकरण या फिर अध्याय। जो चैप्टर्स होते हैं, जो चैप्टर्स होते हैं उसे हम कहते हैं सर्ग। तो mahakavya में आठ या उससे अधिक चैप्टर्स होते हैं, सर्ग होते हैं। mahakavya का नायक धीरोदात्त गुणों से युक्त होता है। अब धीरोदात्त नायक किसे कहते हैं? जो अपनी भावनाओं पर पूरी तरह से नियंत्रण रखता है, मतलब बाहरी परिस्थितियों से प्रभावित नहीं होता। जैसे उसकी जो खुशियां हैं, जो उसका जो दुख है, वह बाहरी परिस्थितियों पर निर्भर नहीं करती हैं, करती, बल्कि उन, उसकी जो खुशियां हैं, उसके जो दुख हैं, राग विराग है ना, ये सब उसके मन के अंदर उसकी भावनाओं पर आधारित होते हैं। मतलब उसका अपने मन पर पूरी तरह से भावनाओं पर नियंत्रण होता है। तो ऐसा नायक जो अपनी भावनाओं पर पूर्ण नियंत्रण रखता है उसे कहा जाता है धीरोदात्त नायक। नायक और नायिका को विभिन्न कैटेगरी में विभाजित किया गया है, है ना। धीरोदात्त नायक और कई प्रकार के नायक होते हैं। वैसे नायिकाओं के भी बहुत सारे कैटेगरी होते हैं, उस पर मैं भी ज़्यादा चर्चा यहाँ पर नहीं करूँगा, ठीक है ना। तो इसका जो नायक होता है भगवान राम है, मर्यादा पुरुषोत्तम है। तो, तो जो नायक है रामचरितमानस के नायक कौन है? भगवान राम है, वे धीरोदात्त नायक हैं। इसमें शांत, वीर अथवा श्रृंगार रस में से किसी एक की प्रधानता होती है। एक रस इसमें प्रधान होता है, है ना, शांत रस या फिर वीर रस अथवा श्रृंगार रस। mahakavya में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। mahakavya में क्या होता है? जो चार पुरुषार्थ हैं भारतीय संस्कृति में, जो चार पुरुषार्थ माने गए हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, इनकी प्राप्ति होती है, है ना। इनकी प्राप्ति इसका मुख्य लक्ष्य होता है। धर्म तो धर्म हो गया, अर्थ मतलब जो आर्थिक धन संपत्ति इत्यादि हो गया, काम मतलब काम हो गया जो सेक्स हो गया। अब यह सेक्सुअल डिजायर वाला सेक्स नहीं है, बल्कि एक पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए इस पुरुषार्थ को प्राप्त करना होता है ताकि आने वाली पीढ़ी आ सके दुनिया में, जिससे जीवन का क्रम चलता रहे। और मोक्ष की प्राप्ति होती है, अंत में मृत्यु हो जाती है, मोक्ष प्राप्त हो जाता है। तो महाकाव्य में चार पुरुषार्थों का प्राप्त, पुरुषार्थ प्राप्त करना उद्देश्य होता है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। और इसमें अनेक छंदों का प्रयोग होता है, तो इसमें बहुत सारे छंदों का प्रयोग होता है, दोहा भी है, चौपाई भी है और विभिन्न प्रकार के छंदों का, सोरठा, रोला इत्यादि का इसमें प्रयोग होता है। इसके बाद प्रमुख महाकाव्य कौन कौन से हैं? हिंदी के प्रमुख महाकाव्य कौन कौन से माने जाते हैं? पृथ्वीराज रासो, जिसमें पृथ्वीराज चौहान के पूरे जीवन के बारे में वर्णन है, चंदबरदाई के द्वारा लिखा गया है पृथ्वीराज रासो। पद्मावत, जो मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया है। रामचरितमानस तुलसीदास के द्वारा लिखा गया है। और साकेत मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखा गया है। और कामायनी जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखा गया है। रामचरितमानस में सात सर्ग अथवा सात कांड हैं, फिर भी इसे महाकाव्य के अंतर्गत रखा गया है। रामचरितमानस को महाकाव्य का दर्जा दिया गया है, है ना। जैसे बालकांड, अयोध्या कांड, लंका कांड, किष्किंधा कांड, अरण्य कांड इत्यादि कांड है उसमें, उत्तरकांड है ना। तो बालकांड, उसके बाद हो गया अयोध्या कांड, फिर लंका कांड, किष्किंधा कांड, किष्किंधा कांड, अरण्य कांड इत्यादि। मेरे को प्रॉपर ऑर्डर में मालूम नहीं है, तो ये हो गया, सात कांड है उसमें। इसके बाद जो होता है खंड काव्य। खंड काव्य में क्या है? खंड काव्य में क्या होता है? खंड काव्य में नायक के जीवन की किसी एक घटना अथवा हृदय स्पर्शी अंश का पूर्णता के साथ अंकन किया जाता है। खंड काव्य के प्रमुख लक्षण इस प्रकार हैं। अब खंड काव्य में नायक के जीवन के किसी एक घटना का वर्णन होता है। महाकाव्य में आपने देखा कि उसके संपूर्ण जीवन का वर्णन होता है, प्रत्येक हिस्से का वर्णन होता है। लेकिन खंड काव्य में क्या होता है, उसके जीवन के एक छोटे से हिस्से का वर्णन होता है, है ना, एक हिस्से का या फिर उसके जीवन के मर्म स्पर्शी, हृदय को छू लेने वाले जो अंश है उसका पूर्णता के साथ अंकन किया जाता है। खंड काव्य के प्रमुख लक्षण कौन कौन से हैं? खंड काव्य में मानव के किसी एक पक्ष का चित्रण होता है, मतलब उसके जीवन के किसी एक भाग का, किसी हृदय स्पर्शी घटना का उसमें चित्रण होता है। और इसमें प्रायः एक ही छंद का प्रयोग किया जाता है, इसमें बहुत सारे छंदों का प्रयोग नहीं किया जाता प्रायः। और इसकी जो कथा वस्तु होती है वह भी पौराणिक या ऐतिहासिक विषयों पर आधारित होती है। महाकाव्य का भी प्राय ऐसे ही होता है। महाकाव्य की भी जो कथा वस्तु होती है ना, वह भी पौराणिक या ऐतिहासिक विषयों पर आधारित होती है। और खंड काव्य की भी जो कथा वस्तु है, जो थीम है, वह भी पौराणिक या ऐतिहासिक विषयों पर आधारित होती है। और इसमें श्रृंगार व करुण रस प्रधान होता है, ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है। वहाँ पर हम शांत रस, वीर रस इत्यादि का हम वहाँ पर प्रयोग कर रहे थे किसमें, महाकाव्य में। लेकिन यहाँ पर खंड काव्य में क्या होता है, श्रृंगार रस और करुण रस यहाँ पर प्रधान होता है। इसमें श्रृंगार रस और करुण रस की प्रधानता होती है।
और इसके बाद इसका उद्देश्य महान होता है। खंड काव्य का उद्देश्य क्या होता है? हमेशा महान होता है। और हिंदी के प्रमुख खंड खंड काव्य कौन कौन से हैं? पंचवटी, जयद्रथवध, सुदामा चरित, तुलसीदास, हल्दी घाटी का युद्ध। और आप लोगों के लिए प्रश्न है इसमें कि आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं इन सब के रचनाकार कौन कौन से हैं। यहाँ पर मैं जानबूझकर आपको नहीं बता रहा हूँ, तो आपके आप वहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर मुझे बताएंगे कि ये जो खंड काव्य है पंचवटी, इसके रचनाकार, जयद्रथवध के रचनाकार, सुदामा चरित के रचनाकार, तुलसीदास के रचनाकार और हल्दी घाटी का युद्ध, ये जो खंड काव्य है इसके रचनाकार कौन है। तो निश्चित रूप से आज का जो मेरा यह लेक्चर है आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, ऐसा मुझे विश्वास है। रामचरितमानस के जो चार कांड है जो मैं आपको बताना भूल गया था, बता देता हूँ आपको। जो प्राय परीक्षा में पूछा जाता है कि प्रॉपर ऑर्डर में कौन कौन से हैं, तो बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड और किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड।